हेलो जी, कैसे हो सारे? दिस इज सुदर्शन, स्वागत है आपका 100BitDarsh के और एक नए वीडियो के अंदर। तो आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि हम किस तरह maven project क्रिएट कर सकते हैं hibernate के अंदर। तो बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर वीडियो बनाई है, पर किसी ने भी पूरी वीडियो नहीं बनाई है। तो आज की वीडियो के अंदर हम पूरी डिस्कस करेंगे कि किस तरह हम maven project बना सकते हैं और उसके बाद हम डेटाबेस के अंदर टेबल भी क्रिएट करके देखेंगे कि क्या वहाँ से डेटा डेटाबेस के अंदर जा रहा है क्या। तो चलिए without wasting time let's get started. और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती रहेगी ताकि मैं आपके लिए नए नए कोर्सेज चैनल के ऊपर ला सकूँ और इससे हमारे चैनल की भी ग्रोथ होगी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो मैं जा रहा हूँ मेरी इक्लिप्स आईडी के अंदर और यहाँ पे मैं क्रिएट करने वाला हूँ फाइल के अंदर न्यू, और यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे maven project. और यहाँ पे नेक्स्ट बोल दीजिए और यहाँ से क्विक स्टार्ट को सिलेक्ट कर लीजिए, इंटरनल से कैटलॉग इंटरनल रखिए और फिल्टर के अंदर से क्विक स्टार्ट को सिलेक्ट कीजिए। तो नेक्स्ट बोल रहा हूँ और यहाँ पे आपके प्रोजेक्ट का नाम दे दीजिए। तो यहाँ पे मैं डालूंगा maven project. तो यहाँ पे maven project डाल दिया डाल दिया है मैंने, फिनिश बोल रहा हूँ। तो ये maven project जनरेट कर लेगा हमारे लिए। तो इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, हमें डिपेंडेंसीज लानी पड़ेगी। तो कौन कौन सी डिपेंडेंसीज हमें चाहिए, पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ से ये जो जे आर ई का जो स्टैंडर्ड एडिशन 1.5 है इसे हम चेंज करेंगे। यहाँ से बिल्ड पाथ के अंदर जाएंगे, कॉन्फ़िगर बिल्ड पाथ बोलेंगे और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे एडिट कर देंगे। ये पहले से ही सिलेक्टेड है, इसे क्या बोलेंगे, एडिट बोल देंगे। और यहाँ से आपकी जो भी जे डी के होगी, मेरी 18 है तो मैंने 18 को सिलेक्ट कर लिया, यहाँ से फिनिश बोल दिया, यहाँ से अप्लाई बोल दूंगा, यहाँ से अप्लाई एंड क्लोज बोल दूंगा। वापस आपको क्या करना है, आपको और एक चीज़ करनी थी जो कि है बिल्ड पाथ के अंदर आपको कंपाइलर, जावा कंपाइलर के अंदर जाके यहाँ से ये पहले से ही सिलेक्टेड रहेगा यूज़ कंपाइलेशन को, तो इसे अनटिक कर दीजिए और यहाँ से यहाँ से आपको 1.8 को सिलेक्ट करना है। मेरे पास 1.8 का कंपाइलर है, यस बोल दीजिए और यहाँ से अप्लाई एंड क्लोज बोल दीजिए। तो हमने ये तो काम कर लिया। अब हम जाएंगे हमारे ब्राउज़र ब्राउज़र के ऊपर और वहाँ से एम वी एन रिपोजिटरी की वेबसाइट पे जाके हम क्या करेंगे, वहाँ से डिपेंडेंसीज यहाँ पे लाएंगे और हमारे वेब एप्लीकेशन के अंदर डाल देंगे। तो हमें डिपेंडेंसीज लगेगी, पहले तो लगेगी hibernate की, hibernate कोर की। तो हम hibernate की डिपेंडेंसी यहाँ से लेंगे। एक ही मिनट, इसे मैं रिफ्रेश करता हूँ।
ओ सॉरी, गलत नाम डाल दिया था यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, hibernate कोर को यहाँ से सिलेक्ट कर देंगे और यहाँ से एक वर्जन को सिलेक्ट करेंगे। मैं चूज़ करने वाला हूँ फाइव पॉइंट सिक्स पॉइंट, ठीक है, मैं five point six point four को सिलेक्ट कर रहा हूँ फाइनल को। और यहाँ से मैं इसे कॉपी करने वाला हूँ इस डिपेंडेंसी को और जाऊँगा मेरे एक्लिप्स आईडी के अंदर, पॉम डॉट एक्स एम एल के अंदर, और यहाँ पे डिपेंडेंस के डिपेंडेंसीज के अंदर यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर दूँगा और इसे फॉर्मेट कर दूँगा। ठीक है, तो ये अपने आप डिपेंडेंसीज डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा मेवन। तो वापस हमें जाना है, हमें दूसरी एक डिपेंडेंसी लगेगी। जो मैं डेटाबेस यूज़ करने वाला हूँ वो ओरेकल का डेटाबेस है। तो मुझे ओरेकल के लिए ओ जे ओ जे डी बी सी का ड्राइवर लगेगा, तो मैं O J D B C eight को सिलेक्ट करूँगा और इसके अंदर से भी हम एक वर्जन सिलेक्ट कर देंगे, तो O J D B C eight. तो O J D B C eight को सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं यहाँ से। तो पहले तो देख लेते हैं, हाँ ये वाला पहले वाला सिलेक्ट करने वाला हूँ जे डी के फिफ्टीन, ये जे डी के एटीन को भी चलता है। तो इसके अंदर से मैं एक डिपेंडेंसी को चूज़ करूँगा ट्वेंटी वन पॉइंट, इसे सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से इसे कॉपी कर देता हूँ। जाते हैं हमारे पॉम डॉट एक्स एम एल के अंदर और यहाँ पे वापस इस डिपेंडेंसी को भी पेस्ट कर देते हैं, फॉर्मेट कर देते हैं, सेव करता हूँ इसे। तो ये अपने आप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। और दूसरी और एक डिपेंडेंसी हमें लगेगी जे बॉस लॉगिंग की, तो हमें जे बॉस लॉगिंग की भी डिपेंडेंसी चाहिए, जो इंटरनल सर्वर रहेगा वो हमारा जो जे बॉस रहेगा, जे बॉस लॉगिंग थ्री। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से मैं इसकी three point four point three point four point three वाली ये वाली ले लेता हूँ पहली। तो यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और इसे हमारे पॉम डॉट एक्स एम एल के अंदर यहाँ पे इंक्लूड कर देंगे हम। तो इसे भी ऐड कर देता हूँ मैं। और, और एक डिपेंडेंसी मैं यूज़ करने वाला हूँ जो कि है लॉम्बुक की। मैं नहीं चाहता कि मैं गेटर सेटर्स, आप चाहो तो गेटर सेटर खुद से लिख सकते हो, मतलब मैं लॉम्बुक की भी डिपेंडेंसी यूज़ करता हूँ। अगर आपने हमारी लॉम्बुक की भी वीडियो नहीं देखी है किस तरह इक्लिप्स को आप इंटीग्रेट कर सकते हो लॉम्बुक के साथ, तो वो भी आप देख सकते हो हमारे चैनल के ऊपर जाकर। पर मैं लॉम्बुक यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि मुझे खुद से गेटर सेटर नहीं लिखने हैं। तो मैं प्रोजेक्ट लॉम्बुक की डिपेंडेंसी यहाँ से उठा ली और मैं जा रहा हूँ मेरे प्रोजेक्ट के अंदर, होम डॉट एक्स एम एल के अंदर, और यहाँ पे इसे पेस्ट कर दिया। तो सब कुछ तो डिपेंडेंसीज ऐड कर लिया हमने। अब क्या करेंगे हम, अब जाएंगे यहाँ पे प्रोजेक्ट के ऊपर और यहाँ पे अपडेट maven project को क्लिक कर देंगे और इसे अपडेट बोल देंगे। तो क्या करेगा ये, अपडेटिंग maven project यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो ये अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और आप जाएंगे हमारे इस क्लास के अंदर, इस पैकेज के अंदर, और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे एक क्लास बनाएंगे।
ओके, यहाँ पे एक क्लास बना लेते हैं इसी पैकेज के अंदर। तो यहाँ पे मैं क्लास बनाने वाला हूँ टीचर। ओके, टीचर का क्लास बना लेते हैं और इसे फिनिश बोल देता हूँ। और क्या करेंगे, यहाँ पे मैं दो ही फील्ड लेने वाला हूँ अभी समझाने के लिए, जो कि है private int ID, private string name. तो दो ही फील्ड मैंने यहाँ पे ली है। और क्या करूँगा, मैं आईडी को एनोटेट कर दूंगा कि एक आईडी है, तो आईडी के साथ एनोटेट कर लिया जावा डॉट परसिस्टेंट से। मैं खुद से आईडी डालने वाला हूँ, तो मैं कुछ नहीं यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पे इसे डिक्लेयर कर दूंगा entity Java dot persistent package के अंदर से jpa से, और ये इसे डिक्लेयर कर दूंगा टेबल। तो टेबल भी कर लिया। अब क्या करेंगे हम, अब मैं चाहता हूँ सेटर गेटर्स, तो आप देख सकते हो लॉन्ग बुक मुझे सेटर गेटर्स दे रहा है, खुद से ही सब कुछ चीज़ें दे रहा है। तो मुझे गेटर सेटर आप चाहो तो यहाँ पे राइट क्या कर सकते हो आप, आ, इसे यहाँ पे राइट क्लिक करके भी जनरेट कर सकते हो। इसके अंदर जनरेट होते हैं, सोर्स के अंदर generate setter getter, generate to string यहाँ से भी कर सकते हो, पर मैं लॉन्ग बुक का इस्तेमाल करने वाला हूँ, इससे मेरा कोड बहुत छोटा हो जाता है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सेटर को ऐड कर दूँगा। सेटर के बाद मैं क्या कर दूँगा, मुझे चाहिए एक ऑल आवर्स कंस्ट्रक्टर, मतलब आपका पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर, और और एक चीज़ यूज़ करूँगा जो है टू स्ट्रिंग। तो बस हो गया सब कुछ। अब क्या करेंगे, अब हमने ये तो कर लिया, एंटिटी क्लास भी कर ली। अब हमें क्या करना है, अब नेक्स्ट चीज़ जो हमें करनी है वो है hibernate dot C F G dot X M L. उस फाइल के अंदर हमें सारी कॉन्फ़िगरेशन लिखनी पड़ेगी। तो मैं क्या करूँगा, सोर्स के ही अंदर, मेन के अंदर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे अदर के अदर के अंदर जाके मैं क्या करूँगा, यहाँ पे XML को सर्च मारूंगा। XML को सर्च मार लिया मार लिया जैसे ही मैंने, यहाँ पे आप देख सकते हो hibernate के अंदर हमें hibernate dot C F G dot X M L भी मिल रही है और hibernate dot H B M dot X M L भी मिल रही है। तो मैंने तो एनोटेशन यूज़ किया है, तो मैं इसकी मैपिंग एनोटेशन के साथ ही करने वाला हूँ मेरे एंटिटी क्लास की। मैं कोई XML file के अंदर मैपिंग नहीं करने वाला हूँ, तो मैं सिर्फ C F G dot X M L use करूँगा। ये इंटरनली ही डी टी डी को यूज़ कर लेगा और हमारे लिए hibernate dot C F G dot X M L यहाँ पे जनरेट कर देगा। तो इसे नेक्स्ट बोल दीजिए और ये कुछ चीज़ें पूछेगा। तो ये विजर्ड है hibernate का, और इसके अंदर डायरेक्टली हमें सारी डायलेक्ट बताना होगा कि कौन सा डायलेक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, हमारा डायलेक्ट डायलेक्ट है ओरेकल का। तो क्या करेंगे हम, जो हमारा ओरेकल का डायलेक्ट है उसे हम यूज़ करेंगे, जो कि होता है O R G dot hibernate dot dialect dot Oracle ten G dialect. तो मैं टेन जी डायलेक्ट यूज़ करने वाला हूँ और ये हो गया ओरेकल ड्राइवर। तो हमारा ड्राइवर क्लास क्या होगा, ओरेकल ड्राइवर हमें यूज़ करना है, ओरेकल का ड्राइवर। तो मैं क्या करने वाला हूँ, ओरेकल का ड्राइवर यहाँ पे बताऊँगा कि कौन सा ओरेकल का ड्राइवर मेरे पास है। तो है आ, हमारे पास होता है Oracle dot J D B C dot driver dot Oracle driver. तो ओरेकल ड्राइवर भी बता दिया। अब मैं इसका यूआरएल बता दूंगा जेडीबीसी। तो मैंने यूआरएल भी बता दिया मेरा। आप डिफ़ॉल्ट स्कीमा, डिफ़ॉल्ट कैटलॉग, इसे कुछ इसके अंदर आपको कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। यूज़र नेम के अंदर आप आपका यूज़र नेम दे सकते हो डेटाबेस का, जो कि मेरे मेरे सिस्टम पे है सिस्टम ही, और पासवर्ड है ओरेकल। तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड यहाँ पे दे रहा हूँ और जैसे मैं फिनिश बोल दूंगा तो ये क्या करेगा, अपने आप से hibernate dot C F G dot X M L generate कर देगा और उस, उनके अंदर ये सारी इन्फॉर्मेशन खुद से ही लिख देगा। तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको hibernate dot C F G भी नहीं लिखनी है, आपको सिर्फ इस विजर्ड के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है और ये खुद से hibernate के अंदर आपके लिए एक hibernate dot C F G dot X M L generate कर देगा। तो यहाँ से मैं फिनिश बोल रहा हूँ। जैसे मैं फिनिश बोल रहा हूँ तो यहाँ पे सोर्स के अंदर आप जाके देख सकते हो। यहाँ पे मैं सोर्स के अंदर आ चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने खुद से डी टी डी भी लोड कर ली और आ, सारी सेशन फैक्ट्री के अंदर सारी प्रॉपर्टीज़ भी डिक्लेयर कर ली। अब हमें थोड़ी प्रॉपर्टीज़ खुद से लिखनी पड़ती है, वो है आ, तो थोड़ी प्रॉपर्टीज़ ये हमें प्रोवाइड नहीं करता है तो खुद से हमें लिखनी पड़ती है, विजर्ड के अंदर प्रोवाइड नहीं है, जो कि है शो सीक्वल। हमें शो सीक्वल को ट्रू बोलना है। आ, और एक होती है हमारे पास, आ, हम और एक प्रॉपर्टी यूज़ करने वाले हैं जो कि है करंट सेशन कॉन्टेक्स्ट क्लास, जिसके अंदर मैं थ्रेड बताऊंगा। तो यहाँ पे सेशन क्लास कॉन्टेक्स्ट क्लास भी बता दिया। अब क्या और एक प्रॉपर्टी देनी है जो कि H B M to auto D D L है, वो भी यहाँ पे दे दूंगा, जो कि है H B M to D D L auto, और इसके अंदर मैं बोल दूंगा क्रिएट। तो ये hibernate हमारे लिए डेटाबेस के अंदर खुद से टेबल क्रिएट कर देगा। और और एक चीज़ हमें यहाँ पे बतानी है, वो है मैपिंग, कि हमारा मैपिंग क्लास। तो यहाँ पे मैपिंग के अंदर हम क्लास बता देंगे हमारा, class is equals to, और इस क्लास के अंदर किस कहाँ पे है हमारा क्लास, तो com dot hibernate dot maven project dot teacher. तो यहाँ पे मैंने जैसे आपने किया, जिस केस के अंदर आपका पैकेज का नाम है वही यहाँ पे दे दीजिए। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें बता दी है, या हमने शो सीक्वल दिया, करंट सेशन कॉन्टेक्स्ट क्लास भी दिया, H B M to D D L भी यहाँ पे दे दिया है। तो सारी चीज़ें तो हमने प्रोवाइड कर ली है। अब जाते कहाँ पे, अब जाते हैं हमारे ऐप डॉट जावा के अंदर, और यहाँ पे हमारे फाइनल जो कॉन्फ़िगरेशन वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे लिख लेते हैं, और यहाँ से डेटाबेस के अंदर सेशन के साथ हम एक वैल्यू को स्टोर कर लेते हैं हमारे एंटिटी क्लास की। तो चलिए यहाँ पे मैं सारी चीज़ें यहाँ पे वन बाय वन बता देता हूँ। तो पहले तो आप क्या करोगे, आप कॉन्फ़िगरेशन का एक ऑब्जेक्ट बनाओगे। तो क्या करेंगे, hibernate के अंदर से हम कॉन्फ़िगरेशन को यूज़ करेंगे और यहाँ पे इसका एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे, configuration config is equals to new configuration. और यहाँ पे क्या करूँगा मैं, उस ऑब्जेक्ट को कॉन्फ़िगरेशन डॉट इसके अंदर क्या करूँगा मैं, add annotated class, annotated class को यहाँ पे पास कर दूंगा। आप चाहो तो मैपिंग के अंदर भी क्लास को मेंशन कर सकते हो, यहाँ पे भी मेंशन कर सकते हो। और एक चीज़ हमें यहाँ पे बतानी है, कॉन्फ़िगरेशन डॉट यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ से एक और एक चीज़ होती है जो कि है, एक ही minute, configuration dot configure, right. और इसके अंदर हमें हमारी hibernate डॉट हमारी सी एफ जी फाइल का पाथ बताना है, जो, जो कि hibernate dot C F G dot, यहाँ पे हमें कॉन्फ़िगरेशन की फ़ाइल बतानी होती है कि कहाँ, कहाँ से कॉन्फ़िगरेशन हमें सारी मिल जाएगी। तो hibernate dot C F G dot X M L file के अंदर से हमें सारी कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी जो कि हमें रिक्वायर्ड है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सर्विस रजिस्ट्री का एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। हमारे hibernate के अंदर एक सर्विस रजिस्ट्री होती है और इसके अंदर से सारी रजिस्ट्री हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या करूँगा मैं, service registry is equals to new standard service register builder को यूज़ करूँगा। तो स्टैंडर्ड सर्विस रजिस्ट्री यहाँ पे डाल देता हूँ, स्टैंडर्ड Standard service registry builder को यूज़ करने वाला हूँ। और यहाँ पे क्या करूँगा मैं, अप्लाई सेटिंग्स कर दूंगा। अप्लाई सेटिंग्स के अंदर हम क्या कर देंगे, कॉन्फ़िगरेशन डॉट गेट प्रॉपर्टीज़ को कर लेंगे, सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे गेट कर लेंगे, कॉन्फ़िगरेशन डॉट गेट प्रॉपर्टीज़। और उसके बाद यहाँ पे सर्विस रजिस्टर को बिल्ड कर देंगे और इसे हम पास कर देंगे हमारे सेशन फैक्ट्री के अंदर। तो सेशन फैक्ट्री से हमें कनेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पे मैं सेशन फैक्ट्री का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ और session factory factory is equals to, उसके बाद क्या करेंगे हम, configuration dot build session factory और इसके अंदर मैं रजिस्टर को पास कर दूंगा। तो यहाँ पे मैंने रजिस्ट्री को पास कर दिया है। अब हम क्रिएट करेंगे सेशन। तो सेशन फैक्ट्री हमें सेशन का ऑब्जेक्ट दे देती है। तो यहाँ पे सेशन को भी O R G dot hibernate से ही इंपोर्ट कर लीजिए, सेशन का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लीजिए और उसके अंदर factory dot factory dot get current session कर लीजिए। यह हमें करंट सेशन क्रिएट करके दे देगा। और उसके बाद हमें और एक चीज़ लगेगी ट्रांजैक्शन का स्टार्ट करने के लिए। ट्रांजैक्शन सेशन हमें ट्रांजैक्शन का ऑब्जेक्ट दे देगा। तो transaction transaction is equals to session dot, इससे हमें बिगिन ट्रांजैक्शन कर देंगे। हमने ट्रांजैक्शन को बिगिन कर बिगिन कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम हमारे एंटिटी क्लास के वैल्यूज़ को डेटाबेस में स्टोर कर लेंगे, जो कि है टीचर क्लास। तो हमने टीचर क्लास को पहले तो इंपोर्ट करना पड़ेगा। टीचर को हमने इंपोर्ट कर लिया है। Teacher teacher is equals to, हम कंस्ट्रक्टर के माध्यम से सारे वैल्यूज़ यहाँ पे दे देंगे। तो आईडी दे दूंगा मैं वन और यहाँ पे नेम दे दूंगा राम। तो यहाँ पे और उसके बाद आपको बोलना है सेशन डॉट सेव और इसके अंदर आपको ऑब्जेक्ट दे देना है। तो और उसके बाद आपको और एक चीज़ करनी पड़ेगी, ट्रांजैक्शन को आपको कमिट करना पड़ेगा, तभी ये सारे चेंजेस डेटाबेस के अंदर कमिट हो जाएंगे, परसिस्टेंट हो जाएंगे। तो हमने सारी चीज़ें यहाँ पे कर ली है। और अब हम अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे ऐप डॉट जावा को रन एज बोल देंगे, run as a Java application. उससे पहले मैं डेटाबेस के अंदर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमारे पास कोई टेबल नहीं है। मैं अगर डिस्क्राइब करूँगा टीचर को तो हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, मतलब ऑब्जेक्ट डज नॉट एग्जिस्ट यहाँ पे बता रहा है, तो हमारे पास टेबल नहीं है। अगर मैं यहाँ पे रन एज बोल दूंगा, run as a Java application, तो ये रन हो जाएगा और डेटाबेस के अंदर हमारे लिए टेबल भी क्रिएट कर लेगा। और वैल्यू यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने शो एसक्यूएल किया था तो इसने टेबल भी क्रिएट टेबल किया, आईडी डाल दी उसने not null, name varchar two, और आईडी को प्राइमरी की उसने खुद से डिनोट कर लिया क्योंकि हमने आईडी एनोटेशन हमारे आईडी के ऊपर लगाया था। और यहाँ पे उसने वैल्यू को भी इंसर्ट कर लिया है। तो जाते हैं डेटाबेस के अंदर और यहाँ पे अगर मैं सिलेक्ट स्टार फ्रॉम करूँ यहाँ पे सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टीचर करूँ तो आप देख सकते हो आईडी वन है, नेम राम है। तो ये इसकी सीक्वल प्लस के अंदर मैंने ओपन किया। अगर मैं सीक्वल डेवलपर के अंदर ओपन करता तो आपको अच्छे से समझ में आता। तो अभी के लिए आपको तो समझ में आ चुका होगा कि डेटाबेस के अंदर तो वैल्यूज़ इंसर्ट भी हुई, टेबल भी क्रिएट हो चुका है। तो इस तरह आप maven project को क्रिएट करके आपके डेटाबेस के अंदर वैल्यूज़ को इंसर्ट कर सकते हो। तो यही था इस वीडियो के अंदर। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर आप कोई भी डाउट आता है, अगर आपको कोई भी एरर आती है तो आप डायरेक्टली मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। तो thank you guys for watching the video and see you soon.